पॉपुलर एक्टर और टीवी रेयलिटी शो बिग बॉस सीजन 13 की विनर सिधार शुकला के निधन से पूरी फिल्म इंडस्टी और टीवी इंडस्टी में शो की लहर दोड़ पड़ी है बता दे आपको कि 40 वर्ष ये सिधार शुकला का हाट अटैक के चलते निधन हो गया सिधार शुकला जिन्होंने टीवी इंडस्टी से लेकर फिल्म इंडस्टी तक अपनी खास पहचान बनाई सिधार शुकला जिन्होंने कई टीवी रेयलिटी शोज का खिताब अपने नाम कर लिया सिधार शुकला एक ऐसा जाना माना नाम जिनके करोडों चाहने वाले थे लेकिन आज सिधार शुकला हमारे बीच नहीं है हर किसी की आँखें नम है और कोई भी यकीन नहीं कर पा रहा है कि सिधार शुकला अब हमारे बीच नहीं रहे हैं सिधार शुकला के निधन के बाद उनकी तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है और ये तस्वीरें वीडियोज हर किसी की आँखों को नम कर रही है बता दे आपको कि सिधार शुकला के आखरी रक्षा बंधन की तस्वीर भी तेजी से वाइरल हो रही है सिधार शुकला हर एक त्योहार को बहुत ही शांदार अंदाज में सलिबरेट किया करते थे तो वही राखी का प्यारा साथ त्योहार रक्षा बंधन भी वह शांदार अंदाज में सलिबरेट किया करते थे बता दे आपको कि सिधार शुकला के परिवार में हैं उनकी मा और उनकी दो बड़ी बहने अपनी दोनों ही बड़ी बहनों से बेहद प्यार करते थे सिधार शुकला सिधार शुकला घर के सबसे छोटे सदस्य थे और इसी वज़र से वह अपनी मा के और अपनी बहनों के लाडले थे अपनी दोनों ही बहनों के साथ सिधार शुकला रक्षा बंधन का त्योहार बहुत ही शांदार अंदाज में सेलिबरेट किया करते थे सोशल मीडिया पर रक्षा बंधन सेलिबरेशन की तस्वीरों को शेयर किया करते थे और अपनी दिल की खुशी को भी जाहिर किया करते थे वही हाल ही में सिधार शुकला ने रक्षा बंधन सेलिबरेशन की तस्वीर को शेयर किया और इस तस्वीर में सिधार शुकला अपनी ननी सी नीज के साथ नजर आए इस खुबसुरत तस्वीर को शेयर करते हुए सिधार ने लिखा इस दोरान देखने को मिला कि सिधार्थ काफी खुश नजर आए हैं और उनके हातों में धेर सारी राकियां भी बंदी हुई है इतना ही नहीं सिधार्थ शुकला ने इससे पहले भी रक्षा बंदन सेलेबरेशन की तस्वीरों को शेयर किया सिधार्थ शुकला येलो कलर की टी शिर्ट और ब्लू कलर की जीन्स में अजर आए और शेयर करते हुए सिधार्थ ने लिखा था पॉकेट्स एमपटी थैंक गॉड इट्स कम्स वन्स अ इयर इतना ही नहीं सिधार्थ ने दूसरा पोस्ट शेयर करते हुए लिखा लुक वाट राखी हैस डन टू मी जीहां सिधार्थ ने बताया कि देखिये राखी के तेवहार पर उनके साथ क्या हुआ है सिधार्थ ने बताया है कि राखी के तेवहार पर उनकी पॉकेट्स खाली हो चुकी है जीहां बेहनों के साथ इस प्यार भरे तेवहार को सेलिबरेट करने के बाद सिधार्थ शुकला की पॉकेट्स खाली हो चुकी है और इस बात को उन्होंने सोशल मीडिया के जरीए बत इतना ही नहीं सिध्धार शुकला ने इससे पहले भी सोशल मीडिया पर राकी के तियोहार की खास मोगे पर एक तस्वीर को शेयर किया और लिखा था कि सिधार्ट ने इस पोस्ट को साल 2014 में 10 अगस्त के दिन सल रेपीट 10 अगस्त के दिन शेयर किया था और आज ये तस्वीर हर किसी को रूला रही है सिधार शुकला इस दुनिया को छोड़ कर जा चुके हैं और सिधार शुकला के रक्षा बंधन की सेलिब्रेशन की ये की आँखों को नम कर रही है दो बड़ी बेहने जो सिधार्थ को बेहद प्यार कर दी थी लेकिन आज उनका एक लौता भाई इस दुनिया को अलविदा कह कर जा चुका है हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक कि लिए आप देखते रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस